Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम डिस्कस करने वाले हैं बीएड के टॉपिक के बारे में, जो कि वैदिक काल, बौद्ध काल और मुस्लिम काल तीनों के टाइम पे जो एजुकेशन दी जाती थी उनका एक कंपैरेटिव स्टडी स्टडी करने वाले हैं। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले कि मैंने इन इन्हें तीन बॉक्स में डिवाइड कर लिया है। यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है कि यहाँ पे वैदिक काल के बारे में है, फिर बौद्ध काल, फिर मुस्लिम काल। तो सबसे पहले वैदिक काल जो है उसका टाइम पीरियड कहाँ से कहाँ तक होता था। जो वैदिक काल होता था ईसा पूर्व से 600 वर्षों तक, जो बौद्ध काल है 600 से 12वीं शताब्दी तक था, और मुस्लिम काल जो कि होता है बारहवीं शताब्दी शताब्दी से अठारहवीं शताब्दी तक। जो वैदिक काल था उसमें संस्कृति का संरक्षण एवं विकास करना। जो वैदिक काल होता था उसमें संस्कृति का क्या कर किया जाता था, संरक्षण एवं विकास करना। एक तरह से क्या था, वैदिक काल में जो शिक्षा दी दी जाती थी उसका एक उद्देश्य होता था। और वही जब बौद्ध धर्म में, बौद्ध काल की जो शिक्षा थी उस टाइम पे क्या हो गया था, निर्वाण की प्राप्ति, जो कि किसके थ्रू हम कर सकते हैं, अष्टांग मार्ग द्वारा। और मुस्लिम काल में जो शिक्षा का मुख्य उद्देश्य था इस्लाम धर्म का प्रचार व प्रसार करना। तो इस तरह से ये हो गया हमारा फर्स्ट पॉइंट। फिर है सेकंड पॉइंट, जीविकोपार्जन एवं कला कौशल। कला की शिक्षा दी जाती थी और जीविकोपार्जन आपको पता ही है, अपने जीवन में आगे मतलब कि अपना जीवी जो जीवन है अच्छे से हम व्यतीत कर सके उसके लिए जो भी मतलब कि काम धंधा होता है इससे रिलेटेड हो गया। नेक्स्ट है बौद्ध काल में भी सेम है, जीविकोपार्जन के लिए तैयार करना। और यही मुस्लिम काल के टाइम पे क्या हो गया था, सांसारिक ऐश्वर्य की प्राप्ति करना, जो सुख सुविधाएँ होती हैं उसको क्या करना था, प्राप्त करना था। थर्ड है नैतिक एवं चारित्रिक विकास। बालक को जो शिक्षा दी जा रही है उससे उसका नैतिक एवं चारित्रिक विकास हो सके। और जो बौद्ध काल था उसमें भी सेम था, नैतिक एवं चारित्रिक विकास। यही जो सेम है फिर से जो हमारा मुस्लिम काल है उसमें भी क्या है, नैतिक एवं चारित्रिक विकास, परंतु भारतीय संस्कृति से भिन्न होता था। नेक्स्ट है ज्ञान का विकास करना। संस्कारों और मंत्रों की शिक्षा दी जाती थी। राष्ट्रीय संस्कृति का विकास व संरक्षण करना, धार्मिक शिक्षा व बालकों का सर्वांगीण विकास करना। एंड मुस्लिम काल में शासन के प्रति वफादारी दिखाना एक मुख्य बातें थी कि आप जिस शासन के अंदर रह रहे हो आपको उसके प्रति क्या होना पड़ता है, वफादार होना पड़ता है। अरबी एवं फारसी भाषा का भी प्रयोग होने लगा था muslimkalin shiksha में। अब आते हैं हम शिक्षा का पाठ्यक्रम। जो शिक्षा का पाठ्यक्रम था यहाँ पे वैदिक काल, इसमें वैदिक काल के नीचे वैदिक काल के बारे में बताया गया है, बौद्ध काल में शिक्षा का पाठ्यक्रम क्या था, और जो थर्ड वाला हमारा बॉक्स है उसमें हम बताएंगे कि मुस्लिम काल जो था उसमें शिक्षा का क्या पाठ्यक्रम था। तो सबसे पहले वैदिक काल में देखते हैं। जो वैदिक काल है उसमें दो टाइप्स की शिक्षा, मतलब जो शिक्षा का पाठ्यक्रम था उसमें दो पार्ट थे, एक था अपरा, एक था परा। जो अपरा है उसे लौकिक बोला जाएगा और जो परा है उसे अलौकिक। लौकिक में हम किस टाइप के एजुकेशन देते थे, व्याकरण हो गया, लिटरेचर, भाषा, गणित, कौशल, राजनीतिक शास्त्र, भूगर्भ शास्त्र, सैन्य शिक्षा, ये सारे किस में आते हैं, लौकिक वाले पार्ट में आ जाते हैं। अलौकिक जो हुआ जैसे वेद, उपनिषद, पुराण, इन सब की जो एजुकेशन दी जाती थी ये सब वेदों में है। तो ये इसके दो पार्ट हो गए, अपरा जिसमें लौकिक लिया जाता है, एंट्रा जिसे अलौकिक बोला जाता है। नेक्स्ट आते हैं अब हम जो कि है baudhkalin shiksha में इसका पाठ्यक्रम क्या था। इसमें दो टाइप की बौद्ध जो धर्म है उसमें दो टाइप्स की शिक्षा दी जाती थी। पहला है प्रारंभिक शिक्षा, नेक्स्ट है उच्च शिक्षा। जो हमारी प्रारंभिक शिक्षा थी उसमें लिखना, पढ़ना, साधारण गणित, उनचा उनचास अक्षरों का ज्ञान। उच्च शिक्षा में विज्ञान, व्याकरण, संस्कृति, नक्षत्र शास्त्र, कौशल, त्रिपिटक। आपको पता ही होगा त्रिपिटक जो है बौद्ध धर्म का एक मतलब कि महत्वपूर्ण वो बुक होता है, तो इसका एक ज्ञान दिया जाता था। नेक्स्ट है muslimkalin shiksha में जो प्रारंभिक शिक्षा थी उसमें पढ़ना, लिखना, साधारण गणित, अरबी, फारसी, उर्दू, इसका अध्ययन कराया जाता था। उच्च शिक्षा में अरबी, व्याकरण, गद्य साहित्य, सामाजिक विषय, संगीत, चित्रकला, इसका अध्ययन कराया जाता था। ये था हमारा muslimkalin shiksha के बारे में। इसे आप अच्छे से मैं थोड़ा सा जूम कर दे रही हूँ ताकि अगर आपको नोट्स भी बनाना हो तो आप इजीली बना सकें। तो ये था अभी इनके इसके अलावा भी और भी चीज़ें थी जो इन तीनों कालों में हम देख सकते हैं। सबसे पहले जो वैदिक काल था, जो वैदिक काल था उसमें जब बच्चे प्रवेश करते थे तो उसका एक विशेष नाम दिया गया था जिसका नाम है उपनयन संस्कार। सिर्फ वैदिक काल की ही बात ना करें, अगर हम मुस्लिम कालीन या बौद्ध धर्म की बात करें तो उसमें जो बच्चे एंट्री लेते थे एजुकेशन के लिए तो उसमें एक अलग प्रकार के संस्कार दी जाती थी। जो तीनों जो धर्म है, वैदिक हो, बौद्ध हो या मुस्लिम कालीन हो, तीनों में एक अलग अलग नाम से पुकारा जाता था। तो वैदिक काल में जब बच्चे का प्रवेश होता था तो उसको क्या बोला जाता था, उपनयन संस्कार। ये क्वेश्चन एक अलग से भी आ सकता है कि उपनयन संस्कार क्या होता है। बालक विद्या की देवी सरस्वती को विधिवत वंदना करता था। आपको पता है वेदों में जो सरस्वती माँ है उनकी मतलब कि पूजा की जाती थी। इसके बाद बालक को गुरु मंत्र से दीक्षित दीक्षित किया जाता था। नेक्स्ट है बौद्ध काल। इसमें होता है क्या, प्रवेश संस्कार जो होता है उसको बोला जाता है प्रवज्जा संस्कार। शिष्यों को पीले शिष्यों को पीले वस्त्र पहनकर सर मुंडवाकर बुद्धम बुद्धम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि का तीन बार जाप करना होता है। ये एक मंत्र है, इसका क्या करना होता है, उन्हें थ्री टाइम्स जाप करना होता है। इसे क्या बोला जाता है, प्रवज्जा संस्कार। ये बौद्ध काल के दौरान होता था। वहीं मुस्लिम काल में जो प्रवेश संस्कार होता है उसका नाम क्या रखा गया है, बिस्मिल्लाह संस्कार। बालक को नए वस्त्र पहनकर मौलवी के पास लाया जाता था, जहां बालक द्वारा कुरान की आयतों को दोहराना होता था। न दोहराने पर बिस्मिल्लाह कहना ही काफ़ी होता था। तो ये मुस्लिम काल के प्रवेश संस्कार को बिस्मिल्लाह संस्कार बोला जाता है। बौद्ध काल के प्रवेश संस्कार को प्रवज्जा संस्कार बोला जाता है। वहीं वैदिक काल के प्रवेश संस्कार को उपनयन संस्कार बोला जाता है। अब नेक्स्ट है शिक्षण विधियाँ। इन तीनों में कौन, इन तीनों के टाइम पे कौन कौन से मतलब कि मेथड को यूज करते थे।
जो वैदिक काल था उसमें मौखिक विधि पे ज़्यादा जोर दिया जाता था, अभ्यास कराते थे, प्रश्नोत्तर, वाद विवाद, अनुकरण आदि। नेक्स्ट है बौद्ध काल में व्याख्यान भी होता था, प्रश्नोत्तर, अनुकरण, वाद विवाद, सम्मेलन, प्रदर्शन, देशाटन, स्वाध्याय आदि। वहीं मुस्लिम काल में अनुकरण, स्मरण, व्याख्यान, तर्क वितर्क, प्रश्नोत्तर आदि। नेक्स्ट है शिक्षा, मतलब कि बच्चों का एजुकेशन किस एज में दी जाती थी। तो जो वैदिक काल है उसमें बारह वर्ष तक अध्ययन करना होता था और जो हमारा बौद्ध काल है उसमें प्रारंभिक शिक्षा छः से बारह वर्ष के बीच में दी जाती थी, जबकि उच्च शिक्षा बारह वर्ष से बीस या पच्चीस वर्ष तक दी जाती थी। और जो ये हमारा muslimkalin shiksha है, इसमें बच्चा जब चार वर्ष चार माह चार दिन होने पर उसको प्रारंभिक शिक्षा दी जाती थी। यहाँ पे आप देख लीजिए, फिर नोट्स बना सकते हैं इसलिए। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको कैसा लगा ये टॉपिक। अगर आपको इसके अलावा भी और सारे वीडियो चाहिए तो please subscribe and likes my video.